हलो स्टूडेंस अराहुल वेलकम यूट्यूब चैनल टेक्नोटेक विद्या जैसा कि अब सब जानते हैं कि पावर ग्रेड ने डिप्नोमा ट्रेनी के लिए जो एड्मिट कार्ड है वो इशू कर दी है उसका नोटिफिकेशन आ चुका है बट मुझसे बहुत सारे स्टूड से उक्वारी की थी कि सर हम लोग इसके लिए एड्मिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो उसी के बारे में आज की वीडियो है जिसमें आपको बताएंगे कि आपको पावर ग्रेड के डिप्लोमा ट्रेनी का एड्मिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है तो वीडि सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपने जिस इमेल आईडी से पावर ग्रेड के डिप्लोमा ट्रेनी के लिए अप्लाई किया था उसको ओपन कर लीजिएगा ओपन करने के बाद आप सिंपली उसके सर्च ऑप्शन में जाकर उसमें टाइप कीजिएगा पावर ग्रेड तो जैसे आप पावर ग्रेड टाइप करें तो सिंपली जो आपने पावर ग्रेड के लिए फोम भरा था उसका आपको इसमें नोटिफिकेशन मिल जाता है यहां से आप simply उस notification को click करेंगे उसमें आप अपना registration number देख सकते हैं और उसी email में आपको login करने के लिए link में मिल जाता है आप simply उस link पर click करेंगे तो आप इस तरह के interface पर पहुँच जाएंगे जैसे ही आप इस तरह के interface पर पहुँचते हैं उसके बाद आप वहाँ पर अपनी email ID और जो registration number आपको email ID में मिला हुआ है उसको fill करने के बाद login करते हैं जैसे ही आप login करेंगे आपका पूरा का पूरा form उस interface के साथ आपको दिखाई पड़ता है इसी के नीचे आप admit card डाउनलोड करने का link देख सकते हैं जैसी ही आप इस link को देखेंगे इस पर click करें click करने के बाद आप simply जो आपका registration आपको number मिला हुआ है उसको यहाँ पर fill करेंगे तो next box आप देख पा रहे हैं उसमें आप अपना password डालेंगे जो कि आपकी date of birth होती है without slash और hyphen simply आप यहाँ से जैसी क्लिक करेंगे आप अपने detail वाले page पर पहुंच जाते हैं उसी पर आप admit card का option देख सकते हैं आप उस admit card को डाउनलोड कर सकते हैं और simply उसे colored print करके आप अपना exam दे सकते हैं तो simply एगर आप step by step इसको follow करते हैं तो आप आसानी से अपने admit card को डाउनलोड कर सकते हैं हाला कि आप अगर directly इस page पर पहुंचना जाते हैं तो इस video के description में आपको link दे दिया जाएगा जिस पर आप directly click करके आप इस page पर पहुंच सकते हैं और अपने admit card को डाउनलोड कर सकते हैं पर उसके लिए आपको registration number जानना ही होगा जिसके लिए आपको अपनी email id को check करना पड़ेगा so students hope आपको यह video पसंद आई है और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इस video को like और share करना मत भूलेगा साथ ही शाथ अगर आप इस channel पर नए है तो आप इस channel को subscribe चरूर कर लिजेगा हमारे इस channel पर आप technical और non technical से भी चानकारिया पा सकते हैं ऐसे ही नए topic के साथ आपसे दुबारा अगली वीडियो में लागा दोगी तब तक के लिए